दिवाली अब दो दिन दूर है लेकिन उससे पहले देश के बड़े रेलवे स्टेशन पर टिकेट और सीटों की मारा मारी मची है मुसाफिरों की भीड इतनी जादा है कि उसे देखकर ऑक्टूबर के मौसम में रेलवे के अफसर पसीना पसीना हो रहे हैं कोई ट्रेन के गेट पर लटका है तो कोई बोगी की इमर्जेंसी विंडो से ट्रेन में एंट्री ले रहा है किसी ने ट्रेन के टॉलेट को ही अपनी सीट बना लिया है तो कोई घंटे से रेल्वे स्टेशन के बाहर कड़ा होकर प्लेटफॉर्म पर एंट्री का इंतजार कर रहा है देश के सभी बड़े रेल्वे स्टेशन पर फेस्टिव सीजन से पहले कैसा है महौल देखिए रिपॉर्ट इमर्जेंसी जो खिड़की होती है उससे घुस के यादरी प्रेन के अंदर जा रहे है क्योंकि इन्हें पता है कि जो यह जनरल भोगी है उसमें इनको जगे नहीं मेलेगी उजने होगा अमरता यमराज चुक्ती पर है उजने होगा इस गाड़ी में सारे कोचित जनरल कंपार्टमेंट है सबी यात्रियों को आराम से सीट विलेगी बैठने के लिए इस्तान देगा आप सभी लोग जिनको दाना पुर जाना है प्लेयर फ्रॉन नमर्बर चार पर पहुंचें साल बड़ इंतजार करते है सरकमा के किसकी तरह से गाओं जायित त्योहार पर इसके लिए बहुत ये सब्सक्राण वे तरे पूरे साल इंतजार करते है कि कम से कम तहर पे तो पूंचे है टाइम से पन्दरा घंटे गया सबर इतने बच्चे आपके साथ लगबाद मेरे साथ चार बच्चे हैं पाँच बच्चे हैं आज बच्चे हैं या कर सकते हैं बद्वु है कर बद्दवु है लेकिन घर तो जाना पढ़े रहा न रेलवे केंपश से लेकर प्लेटफॉर्म तक टिकट विंडो से लेकर ट्रेंड की एमरजेंसी विंडो तक हिंदुस्तान की ट्रेंड नहीं रेलवे प्लेटफॉर्म तक फुल हो चुके है जहां देखो भीड़ी भीड नजर आएगी कोई ट्रेन के इंतजार में कई घंटों से लेटा हुआ है तो कोई कई घंटे से जन्रल टिकट की कतार में लगा है दिवाली और छट पर्व के चलते हिंदुस्तान के ज्यादा तर बड़े रेलवे स्टेशन पर सिचुएशन आउट अफ कंट्रोल हो चुकी है भीड इतनी ज्यादा है कि रेलवे का सरकारी तंत्र अक्टूबर के महिने में पसीना पसीना हो रहा है पैसेंजर्स की भीड ने रेलवे के सारे कैलकुलेशन फेल कर दिये हैं सारे रिकॉर्ड तोड़ दिये हैं फेस्टिव सीजन में रेलगाडियों की हालत ये है कि ततकाल रिजर्वेशन खुलते ही खत्म हो जाता है और जनरल विंडो की लाइन तूटने का नाम ही नहीं ले रही रिजर्वेशन तो दो महिने पहले ही फुल हो चुके है बहुत यदा दिक्कत है देखो आप कितनी सारी धीर लगी है लाइन लगी है हम बहुत दिन से टिकेट की भी ट्राइ कर रहे हैं पर मिल नहीं रहा था 25 से एक महिना हो गया होगा कनफर्मी नहीं हुआ यह गुजरात का सूरत रेलवे स्टेशन है जहां की भीड देखकर सीधे कुम्ब मेले की याद आ जाएगी हजारों की भीड के बीच कई महिलाएं फस चुकी है बच्चों को कंधे पर बैठा कर निकालना पड़ रहा है सूरत स्टेशन की ही दूसरी तस्वीर देखिए आपके पसीने छूप जाएगी रस्ती लगा कर हजारों लोगों को पुलिस वालों ने रोका हुआ है ये सब लोग ग्रीन सिगनल का इंतजार कर रहे हैं जैसे ही पुलिस जाने को कहेगी ये पूरी भीड ट्रेन की ओर दौड लगाएगी ये भीड इतनी है कि एक दो नहीं कई कई ट्रेन एक साथ फुल हो सकती है दिल्ली के आनंग विहार रेलवे स्टेशन की हालत भी कुछ कम नहीं है यहां भी प्लेटफॉर्म फुल हो चुके हैं बिहार और पश्टिम बंगाल जाने वाली जादा तर ट्रेनों की जनरल वोगी में पैर रखने तक की जगा नहीं बची है ट्रेन के छोटे से गेट पर भी एक नहीं कई कई मुसाफिर बैठे हुए है ट्रेन की एमर्जेंसी विंडो को लोगों ने दर्वाजा बना लिया है ये विंडो ही ट्रेन का एंट्री पॉइंट बन चुका है जिन्हें दर्वाजे पर जगा नहीं मिल रही वो लोग डाइरेक्ट एंट्री ले रहे है बिहार जाने वाले यात्री जैसे ही ट्रेन खुली है वैसे ही देखे इमर्जंसी जो खिड़की होती है उसके अंदर घुचने की कोशिश कर रहे हैं गेट में देखे कैसी भकड मच रही है एक के उपर एक यात्री चड़के कैसे ना कैसे करके इस ट्रेन में जगह पाना चाह यहां पर नहीं है। यह त्रेंग है निक्रम शिला एक्स्प्रेस जो यहां भागलपूर दिल्ली से भागलपूर जाएगी। आप यह देखें कैसे इमर्जेंसी जो घटकिया फूर्जेंसी खिडकी होती है। वहां से घूस के यह यातरी अंदर जाने की कोशिश कर रहे दिल्ली के आनंद विहार रेलवे स्टेशन के सारे प्लेटफॉर्म फुल हो चुके है यात्रियों के लिए बाहर टेंट लगा कर अलग से वेटिंग एरिया बनाया गया है आनंद विहार में यात्री अब भी बाहर इंतजार कर रहे हैं क्या नाम है अपका कहा जाना है बिहार जाना हमें रंजीत मैं तो नाम है जैसे हम लोग बिहार जाने के लिए त्योहार पर बहुत उक्सू होते हैं कि साल बड़ी इंतजार करते हैं कि साल बड़ी इंतजार करते हैं कि इसके लिए हमें बहुत बेसबरी से इंतजार होता है पूरे साल इंतजार करते हैं कि कम तो टिकट नहीं मिला है तिक जाओगे फिर सीता मर्ण अब यह तो समय बताएगा कि कैसे पहुंचूंगा या नहीं पहुंचूंगा अब मतम जेनरल से आप जाने का भीचार टिकट नहीं कर फरम हुआ तो आप जेनरल पकरेंगे तिक अब जाने देगा तो हमारे भाई का चार का रिजर्वेशन है आप लोगों का है हम लोग का नहीं दो का नहीं हुआ आप दो लोग कैसे जाओगे तिकट ले लेते हैं देखेंगे तिश बेसर में जाने देगा तो तो कोई सा गारी से चले जाएगे तो यह हालत तब है जब रेलवे बिहार के लिए एक दिन में 9 से 10 स्पेशल गाडियां चला रहा है डिजिटल डिस्प्ले पर स्पेशल गाडियों की जानकारी दी जा रही है लगातार अनॉंसमेंट भी हो रहे है आनन्द भीहार में आज कितनी स्पेशल ट्रेन एक दिन में कितनी स्पेशल ट्रेन चलाई जा रही है कितनी रेगुलर ट्रेन पूरवांचल की तरफ बिहार की तरफ यहां से जा रहे है में आनंध भियार में रोजाना आठ से दस से स्पेसिल टेनर रो चलाई जा रही है जिसमें से आज हमारे पास नो स्पेसिल टेनर है एक दिन में यात्रियों का फुटफॉल कितना है इस समय आनंध भियार रेल गस्विश्टॉल तो इस समय हमारे एक लाग से उपरी है एक दि सवाल ये है कि रेलवे के पूरी ताकत जोकने के बाद भी मुंबई से लेकर दिल्ली तक, गुजराच से लेकर बिहार तक, पश्चिम बंगाल से लेकर राजिस्थान तक इतनी मारा मारी क्यों मची है? फेस्टिव सीजन में आखिर रेलवे का सिस्टम क्यों फेल हो गया है? आकड़ों से समझ लीजिए, फिर आपको दूसरे स्टेशन की हालत दिखाएगे नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर सालाना 3,93,62,272 यात्री ट्रैवल करते हैं यानि आस्टन रोजाना यात्री भार 1,07,000 होता है पश्चिम बंगाल के हावडा जंक्षन पर 6,13,29,319 यात्री सालाना आते हैं यानि आस्टन डेली फुटफॉल 1,68,000 होता है एहमदाबाद जंक्षन पर सालाना फुटफॉल 1,82,60,021 है डेली एवरेज 50,000 के करीब है दिल्ली के आनन विहार का सालाना आकड़ा 1,22,35,275 है डेली एवरेज व्यात्रा 33,500 है मुंबई के बांदरा टर्मिनस का सालाना फुटफॉल 65,90,652 है डेली फुटफॉल का एवरेज 18,000 निकलता है सूरत रेल्वे स्टेशन पर सालाना यात्री भार 2,22,45,68 है रोजाना का एवरेज करीब 61,000 है लेकिन फेस्टिव सीजन में सभी स्टेशन पर पैसेंजर की संख्या 3-4 गुना बढ़ चुकी है जिस स्टेशन का एवरेज 1,00,00 है वहाँ 3,00,00 तक पैसेंजर पहुच रहे है जिस स्टेशन का एवरेज 50,000 है वहाँ यात्रियों की संख्या 1,5,00,00 पहुच चुकी है हर साल दिवाली और छट पर भीड उमरती है सबसे ज़्यादा फुटफॉल नौर्थ इंडिया के रेलवे स्टेशन पर होता है तो सवाल ये है कि क्या रेलवे ने भीड से निपटने का कोई इंतजाम नहीं किया जवाब ये है कि ऐसा बिलकुल भी नहीं है रेलवे ने पिछले साल फेस्टिफ सीजन में 4300 ट्रेने चलाई थी जिसकी संख्याई इस बार बढ़ाकर 7000 कर दी गई यानि पिछले साल से डेढ़ गुना ज्यादा स्पेशल ट्रेन चलाई जा रही है इतनी स्पेशल ट्रेन चलाने के बाद भी हालात आउट अफ कंट्रोल क्यों हो रहे हैं क्यों यात्रियों को ट्रेन में जगा नहीं मिल पा रही हैं समझ लीजिए वजह नमबर एक, स्पेशल ट्रेन की जगा लोग रेगुलर ट्रेन में सफर करना ज्यादा पसंद करते हैं वजह नमबर दो, ज्यादतर लोगों को स्पेशल ट्रेन की जानकारी ही नहीं होती वज़ा नमबर 3, जो लोग जनरल डिब्बे में सफर करते हैं, वो स्पेशल ट्रेन पर ज्यादा भरोसा नहीं करते उन्हें लगता है कि छोटे स्टेशन पर स्पेशल ट्रेन नहीं रुकेगी वज़ा नमबर 4, लोग रेगुलर ट्रेन के टाइमिंग से स्टेशन पहुँशते हैं, सामने खड़ी ट्रेन को स्पेशल ट्रेन के भरोसे छोड़ना नहीं चाहते हैं लोग दोड़ कर पहली ट्रेन पकड़ लेना चाहते हैं, जल्दी से जल्दी घर पहुँचना चाहते हैं, लेकिन उस जल्दबाजी का नतीजा क्या होता है, वो दौसा की तस्वीर से समझे फेस्टिव सीजन में घर जाने की जल्दी में मुसाफिर ने चलती ट्रेन में दोड़ लगा कर चढ़ने की कोशिश की, ट्रॉली बैग लेकर वो लगभग गेट पर चढ़ी गया था, तभी उसका बैलेंस विगड़ गया और वो प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच जा फसा मौके पर मौजूद लोगों ने खीच कर उसे बाहर निकाला, जिससे उसकी जान बच सकी नई दिल्ली स्टेशन पर भी फेस्टिव सीजन में पैसेंजर्स की भीड बढ़ गई है, फुटफॉल रुजाना से कई गुना ज्यादा हो गया है रिजर्वेशन ना मिलने के बाद लोग जनरल टिकट और सीट की आस में स्टेशन पर डेड़ा डाल रहे हैं यात्रियों की भीड इतनी ज्यादा है कि लोगों को पंडाल लगा कर ही बाहर रोका जा रहा है ट्रेन छूटने से एक घंटे डेड़ घंटे पहले ही यात्रियों को प्लेट्फॉर्म पर जाने की अनुमती दी जा रही है मैं नई दिली रेलवे स्टिशन पर हूँ और यहां पर भीड को देखते हुए जो वेटिंग एरिया है वो प्लेट्फॉर्म के बाहर टेंट लगा कर बनाया गया है जहां पर जिन यात्रियों को अपना सफर तै करना है उन्हें प्लेट्फॉर्म पर ट्रेन आने से एक घंटे पहले अंदर जाने की इजाज़त दी जा रही है यानि कि आप देख सकते हैं कि यह जो गेट पर यहां पर चेकिंग हो रही है यहीं से चेकिन करने के बाद ही अंदर जाने की इजाजत है चुकि यहां से 11 नंबर गेट पे जाने के लिए यह गेट बनाया गया है दूसरी तरह बाहर जो भीड है वो किसी भी रूप में अनियंतरित ना हो सके इसके लिए इसी वेटिंग एरिया में सामने डिस्पले भी बनाया गया है कि और यहां पर ट्रेनों का टाइम टेबल भी दर्शाया जा रहा है जिस तरीके से अंदर प्लेटफॉर्म पे डिस्पले होता है उसी तरीके से यहां पर डिस्पले लगाया गया है ताकि यात्री अपनी सुविधा के अनुसार अपनी ट्रेन के बारे में हर तरह की जानकारी यहां से लेते रहे चुकि जो भी ट्रेन समय से जारी है या फिर डिले हो रही है उन सभी ट्रेनों के बारे में जानकारी दी जारी है स्टेशन के बाहर ही डिस्प्ले लगा दिये गए है प्लेटफॉर्म पर जाने के लिए अलग-अलग साइन बोड लगाए गए है जिससे की यातरी गलत प्लेटफॉर्म पर जाकर भटके नहीं बेवजा भीर ना बढ़े यहां पर जितने भी platform पे अंदर gate बनायागे है, उपर इस तरीके से gate no.10 से 7 के लिए आगे जाना है, gate no.11 के लिए इधर से जाना है, platform no.15 से 1 के लिए इस राशते से जाना है और इस तरीके से पूरा आर्पियेफ के जवानों की तैनाती हर gate पर इस तरह से की गई है कि यात्रियों को किसी भी तरीके से कोई दिक्कतों का सामडा ना करना पड़े चुकि भीड बहुत है और इसी के साथ ये जो inquiry center बाहर होता है inquiry counter उसको inquiry counter को बाहर भी लगाया गया है यहाँ पे रपीएफ का भी एक helps counter बनाया गया है ताकि किसी यात्री को किसी भी तरह की कोई जनकारी हो या परशानी हो उनकी यहाँ पर मदद की जा सके जो डिस्प्ले की मैं बात कर रहा था कि जिस तरीके से वहाँ पर डिस्प्ले बनाए गया है यहाँ पर एक manual display भी बनाये गया है कि यहाँ पर manually भी अपडेट किया जा रहा है कि लगतार हर गारी के बारे में आपको बता दू कि यह पटना special train जो की गोविनपुरी प्रियागरा जा रहा होते हुए जाएगी इसको साम 6 बज़े जाना है लेकिन यहाँ पर अंकित है कि यह train 4 गंटा 40 मेट लेट है और 12 नमबर प्लेटफॉर्म से जाएगी देश के बड़े railway station पर festive season में हालात out of control हो चुके हैं यात्री और train का ratio बुरी तरहा बिगड गया है शायद ही ऐसा कोई station बचा हो जहां अंदर से लेकर बाहर तक भीड ना हो